नमस्कार दोस्तों, नॉलेज बैंक चैनल में मैं आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं ठीक होंगे। साथियों, जैसा कि आपने थंबनेल पर पढ़ा कि DELHI POLICE की वैकेंसी कब तक आ जाएंगी। अभी भर्ती हुई थी, ज्वाइनिंग हो चुकी है, जिनकी ज्वाइनिंग होगी उनकी ट्रेनिंग चल रही है, जिनका हो गया उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, जिनका सिलेक्शन हुआ है बहुत अच्छी बात है। जिनका नहीं हुआ, जो डिमोटिवेट हो गए, जो एक नंबर या दो नंबर से जो रह गए, वो अब सोच रहे हैं कि हमारी तो किस्मत ऐसी थी, हमारा तो ये था, हमारी किस्मत में नौकरी है नहीं। ऐसा नहीं है साथियों, नौकरी है, आपके लिए भी है, बस इतना ही है कि आपको थोड़ी सी और मेहनत करनी पड़ेगी। अब बात मेन ये थी कि ये नौकरी जो अब भर्ती आने वाली है, कुछ पूछते हैं, कुछ कैंडिडेट्स के कमेंट्स आते हैं कि सर जो तिरपन हज़ार का जो नोटिस आया था रिजल्ट आने से पहले, वो क्या था, क्या वो भर्ती होगी या नहीं होगी, कितनी कब आएंगी, कितनी भर्ती होगी, कितने कैंडिडेट्स लिए जाएंगे, क्या कुछ होगा क्या नहीं होगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि भर्ती होगी और डेफिनेट होगी। DELHI POLICE की भर्ती डेफिनेट होगी और 2019 में ज्वाइनिंग होगी। 2018 में फॉर्म भरे जाएंगे। मैं ये लिख करके दे सकता हूँ आपको डेफिनेटली कि 2018 में फॉर्म भरे जाएंगे और कब तक भरे जाएंगे ये भी आपको बताऊंगा। और 2018 में आपके हेड कांस्टेबल के भी आएंगे और कांस्टेबल के भी। और आपका अब जो है लगभग अगस्त के बाद में, अगस्त के लास्ट में, अगस्त नवंबर तक, अगस्त से नवंबर तक जो है आपके फॉर्म फिल हो जाएंगे। सितंबर में भी हो सकते हैं, अक्टूबर में भी हो सकते हैं। पॉसिबिलिटी है 99% अक्टूबर में, अक्टूबर तक जो है आपके फॉर्म फिल होने की, कि अक्टूबर तक फॉर्म फिल हो जाएंगे। और अक्टूबर तक यदि फॉर्म फिल हो जाते हैं तो आपके वही सर्दी के समय दिसंबर या जनवरी में जो है आपका फिजिकल होगा। और फिजिकल होने के बाद आपका फरवरी या मार्च में, जैसे अब की बार हुआ था वैसे ही फरवरी या मार्च में जो है आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। उसी समय जैसे जो अब इनका हुआ था, पिछली जो भर्ती हुई है 2016 वाली, उसका हुआ था। और भर्ती क्यों होगी? क्योंकि ये भर्ती 2016 की थी, अब 2018 है, दो साल का गैप हो गया, तो ये भर्ती इसलिए भी होगी। दूसरी बात, DELHI POLICE में काफ़ी कमी चल रही है कांस्टेबल्स वगैरह की, और बहुत सारे आप देख रहे हैं अमेंडेंट स्टैंडिंग ऑर्डर, ये मतलब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स हैं जो प्रमोशन हो गया है जिनका हेड कांस्टेबल बन गए, कोई कांस्टेबल से और कुछ एस आई सी आई मतलब बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनका मतलब प्रमोशन हो चुका है, ठीक है। तो अब प्रमोशन हो चुका है तो कांस्टेबल भी चाहिए, क्योंकि दिल्ली में एरिया बढ़ रहा है एनसीआर का और क्राइम भी बढ़ रहा है, आगे इलेक्शन भी है मई में, तो इसलिए कैंडिडेट्स की ज़रूरत बढ़ती जा रही है, कांस्टेबल्स की ज़रूरत बढ़ती जा रही है। तो उसके उसी के रिगार्डिंग और पॉपुलेशन भी दिल्ली में बढ़ रही है तो उसका सिक्योरिटी भी बढ़ानी पड़ेगी, तो इन vacancy आएंगी और भर्ती करनी पड़ेगी। तो अक्टूबर तक फाइनली आप जो है अक्टूबर तक आप ये मान के चलें कि अक्टूबर तक जो है आपकी ये फॉर्म फिल हो जाएंगे और आपके दिसंबर या जनवरी में आपका फिजिकल हो जाएगा और फरवरी मार्च में जो है आपका रिजल्ट आ करके एग्ज़ाम होकर के रिजल्ट आ जाएगा और फाइनली आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। ज्वाइनिंग एग्ज़ाम जो आपका इलेक्शन होगा उससे पहले आपके ज्वाइनिंग मिलने की पूरी पूरे चांस हैं, पूरी पूरी संभावना है। जितना समय आप कुछ कह रहे हैं कि सर ये तो 2018 में है तो 2020 में ज्वाइनिंग होगी, ऐसा नहीं है, क्योंकि अब की बार DELHI POLICE लेगी, फिजिकल दिल्ली में होगा, ऐसा नहीं है कि स्टेट वाइज होगा, फिजिकल सब का दिल्ली में होगा और पेपर भी दिल्ली में ही होगा। तो अब दिल्ली में होगा और स्टेट वाइज नहीं होगा फिजिकल, तो दिल्ली में होगा तो जाहिर सी बात है कि दिल्ली में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। लेकिन एक और चीज़ है कि अब की बार कंपटीशन बढ़ने वाला है। क्यों बढ़ने वाला है? क्योंकि एक तो एज बढ़ा दी गई है, फिर दूसरी बात ये दो साल का जो टाइम पीरियड लगा है ये काफ़ी लगा है, काफ़ी ज़्यादा है दो साल का, तो पॉपुलेशन बढ़ रही है और फिर क्रेज़ भी बढ़ रहा है ये। फिर दूसरी बात बेरोज़गारी भी इतनी है कि आप पूछो मत। और अब इस योजना में, इस 12 से 17 में जो अब ये जो फ़िलहाल जो गवर्नमेंट चल रही है, इस गवर्नमेंट में जो है इस प्रकार से भर्ती नहीं हुई है कि कुछ कमी हो सके। फॉर्म निकलते हैं, आप आप भी देख रहे हैं, फॉर्म निकलते हैं, कैंसिल कर दी जाती हैं भर्तियां, एग्ज़ाम होते हैं, कैंसिल कर दिए जाते हैं। तो यूं ही ये पाँच साल निकल चुके हैं, तो जिसमें बेरोज़गारी और भी बढ़ चुकी है। तो अब ऐसा नहीं है कि कंपटीशन नहीं बढ़ेगा, कंपटीशन बढ़ेगा। और जो कैंडिडेट एक या दो नंबर से बाकी रहे थे, अब की बार वो डिमोटिवेट ना हो, वो 80 प्लस करें, पर जो है आपकी अब की बार 80 प्लस करें तो आपका सिलेक्शन कंफर्म है, कोई नहीं रोक सकता। और ऐसा नहीं है कि अब की बार जो है आपकी मेरिट लिस्ट डाउन आएगी, एक दो नंबर ऊपर ही रहेगी, नीचे नहीं आएगी।
क्यों? क्योंकि बेरोज़गारी के कारण जो कैंडिडेट्स सीजीएल वगैरह की जो तैयारी करते हैं, सीडीएस, सीजीएल की, एनडीए की, वो भी इन परीक्षाओं में बैठते हैं और अपना जो है नौकरी का पाने का चांस देखते हैं। तो जब वो जाहिर सी बात है, जब सीजीएल कैंडिडेट एक कांस्टेबल लेवल की बैठेगा तो एग्ज़ाम को छोड़ेगा नहीं, वो 80 प्लस मार्क्स लेके आएगा। तो आप भी उन्हीं उसी के अनुसार या उसी के इक्वल आप नंबर लेकर आएँ और अपना सिलेक्शन कंफर्म करें। तो ये सूचना थी और आप अपनी तैयारी अभी से शुरू कर दें, समय ना गंवाएं, अपनी अभी से तैयारी शुरू करके जो है अपना सिलेक्शन कंफर्म करें और आपके घर में खुशियाँ आएँ, आपके घर वाले माता पिता का सपना साकार हो, आपका सपना साकार हो और आपके बच्चे एक सुखी जीवन जी सकें, एक अच्छा जीवन जिएं। तो उसके लिए आप मेहनत करें और अपने जीवन को सफल बनाएं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।